हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं Acharya Neeru Garg International School of Astrology में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं Navratri के चौथे दिन देवी को कुष्मांडा के रूप में पूजा जाता है, उन्हीं के बारे में कुछ वर्णन करने जा रही हूँ। आदि शक्ति की नव शक्तियों में Maa Kushmanda देवी का चौथा स्वरूप है। अपनी मंद हल्की हंसी के द्वारा अंड यानी ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण इस देवी को कुष्पांड, कुष्मांडा नाम से अभिहित किया गया। जब सृष्टि नहीं थी, चारों तरफ अंधकार ही अंधकार था, तब इसी देवी ने अपने इष्ट हास्य से ब्रह्मांड की रचना की थी, इसलिए इन्हें सृष्टि की आदि स्वरूपा या आदि शक्ति कहा गया है। Maa Kushmanda को कुमड़े की बलि प्रिय है। संस्कृत में कुमड़े को कुष्मांड कहते हैं, इसलिए इस देवी को Maa Kushmanda कहते हैं। इस देवी का वास सूर्यमंडल के भीतर लोक में है। सूर्यलोक में रहने की शक्ति, क्षमता केवल इन्हीं में ही है। इनकी पूजा करने से रोगों और शोकों का नाश होता है तथा आयु, यश, बल और आरोग्य प्राप्त होता है। Maa Kushmanda ने अपने तीनों नेत्रों से तीन दिव्य शक्तियों की रचना की। ये थी माँ महाकाली, माँ महालक्ष्मी तथा महा सरस्वती माँ। माँ देवी के, Maa Kushmanda देवी के स्वरूप में आठ भुजाएं हैं। सात हाथों में क्रमशः कमंडल, धनुष, बाण, कमल पुष्प, अमृतपूर्ण कलश, चक्र तथा गदा है। आठवें हाथ में सिद्धियों और निधियों को देने वाली जपमाला है। इन्हें, इनका वाहन सिंह है। इस दिन आप हरे रंग के कपड़े पहनकर पूजा कर सकते हैं, मालपुए का भोग लगा सकते हैं, पीले रंग के पुष्प और चमेली के पुष्प चढ़ा सकते हैं। Maa Kushmanda देवी की पूजा के लिए आप मंत्र का भी उच्चारण कर सकते हैं। या देवी सर्वभूतेषु Maa Kushmanda रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। धन्यवाद दोस्तों, आज इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम माँ के पांचवें स्वरूप माता स्कंद माता के वर्णन के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।